कुछ रुख मैनू पुत लगदे ने, कुछ रुख लगदे मावा, कुछ रुख नुआ धिया लगदे, कुछ रुख वांग भरावा। पर्यावरण चेतना का अर्थ है हमारे आसपास की शुद्धि होना या उसमें शुद्धिकरण करना। हमारे पूर्वजों ने यदि हम सबको पता है कि गांवों के बाहर देवी देवताओं के नाम पर कभी कहीं ओरण छोड़ी हुई है, कहीं पे कोई बणी छोड़ी हुई है। कुछ युवाओं से भी मेरा ये अनुरोध है कि जो बुजुर्ग जो कह रहे हैं वो बात एकदम सार्वभौमिक सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है वो बात। हमें उनकी बातों पर अनुसरण करना पड़े कि आशा रूढ़िया आशा दी, गाय भैंसा ने घास दी, घी की गिलोड़ी दी, तेल की तिलोड़ी दी। कोई ये कहे कि ये पेड़ बीच में आ रहे इसको काट दिया जाए, तो सब लोग बैठ के बोलते थे ये भगवान का, देवी देवताओं का स्वरूप है, इसको हम नहीं काट सकते। ये छोटे जसनाथियों के अंदर जाल का वृक्ष महत्व माना जाता है, गुजरों में नीम का माना जाता है, चारणों के अंदर चील या चूहों को आराध्य देवी माना जाता है। वैसे तो सबको पता है कि आज का हमारा जो ये विषय जो है, आज का जो शीर्षक है, वो जीवों की रक्षा के लिए और पर्यावरण की चेतना के लिए, अर्थात खेजड़ी बचाओ। पर्यावरण चेतना का अर्थ है हमारे आसपास की शुद्धि होना या उसमें शुद्धिकरण करना। राजस्थान के वासियों के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है। और एक बात जो सब जानते हैं, यदि हमने पर्यावरण के साथ में सामंजस्य बना के नहीं रखा तो हमारा जीवन छिन्न भिन्न हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। ये बात हम अच्छे से जानते हैं, हम सब इससे रूबरू हैं और जिंदा रहने की दूसरी कोई भी तरकीब नहीं है। आज हम बात करते हैं हमारे पूर्वजों की, अगर हम बात करें तो उन्होंने कुछ छोटी छोटी परंपराएं बनाई थी जिनके माध्यम से पेड़ों को बचाने का संरक्षण आज तक होता आ रहा है और हम भी उसी के लिए आज यहाँ उपस्थित हुए हैं। हमारे पूर्वजों ने यदि हम सबको पता है कि गांवों के बाहर देवी देवताओं के नाम पर कभी कहीं ओरण छोड़ी हुई है, कहीं पे कोई बणी छोड़ी हुई है, और हम देखते थे कि पहले के टाइम में, आजकल ये धीरे धीरे विलुप्त हो जा रहा है। पहले ये होता था कि अगर कोई किसी बणी में से, देवी देवता की कोई ओरण में से एक टहनी भी कोई काट लेता था तो हमारे बुजुर्ग कहते थे कि बेटा दोष लग जाएगा, और वो जो पीढ़ी थी वो मानती थी इस बात को। लेकिन आज के वर्तमान समय के अंदर कुछ युवाओं से भी मेरा ये अनुरोध है कि जो बुजुर्ग जो कह रहे हैं वो बात एकदम सार्वभौमिक सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है वो बात। हमें उनकी बातों पर अनुसरण करना पड़ेगा। पहले गांव के अंदर कोई राहीगार जब एक गांव से दूसरे गांव के लिए जाता था तो उसके विश्राम के लिए एक पेड़ छोड़ा जाता था, खेजड़ली, जिसे पुरानी भाषा के अंदर आशा रूढ़ियो कहा जाता था। और कहा जाता था आशा रूढ़ियो यानी आशाएं पूरी करना। राहीगार इससे कामना करते थे कि आशा रूढ़िया आशा दी, गाय भैंसा ने घास दी, घी की गिलोड़ी दी, तेल की तिलोड़ी दी। ऐसी आशाएं खेजड़ी से मानी जाती थी हमारी। ऐसी आशाएं हम खेजड़ी से लेकर चलते थे। गांव के अंदर परंपराएं थी बैसाख में पेड़ को सींचने की। आज भी अगर सबको याद होगा, गांव घरों में कभी कोई खेजड़ी जो बीच रास्ते के अंदर आई थी, गांव वालों को बचाने का प्रयत्न ये होता था, या तो उसे कोई मोली बांध दी जाती थी या उसके नीचे कोई घी का दिया जलाया जाता था, ताकि अगर कभी कोई ऐसा विकट समय आए, कोई ये कहे कि ये पेड़ बीच में आ रहा है, इसको काट दिया जाए, तो सब लोग बैठ के बोलते थे ये भगवान का, देवी देवताओं का स्वरूप है, इसको हम नहीं काट सकते। ये छोटो वो हमारे बीच में रहकर और हमें उन पेड़ों को संरक्षण की ऐसी छोटी छोटी धारणाएं हमें सिखा कर गए थे। लेकिन आज की परिपाटी के अंदर ये सब चीजें कम हो रही है। राजस्थान में लगभग सभी जातियां जो अपने इष्ट देवों को कहीं ना कहीं किसी प्रजाति में या किसी पेड़ के अंदर ढूंढने का काम करती है। उदाहरण देखें तो जसनाथियों के अंदर जाल का वृक्ष महत्व माना जाता है, गुजरों में नीम का माना जाता है, चारणों के अंदर चील या चूहों को आराध्य देवी माना जाता है, और उसी प्रकार देवासी समाज के लोग ऊंट या ऊंट के बच्चों को अपने बच्चों की तरह पालते हैं। और यही चीज है प्रकृति से प्रेम की। अगर परंपराओं का समाज में या इतिहास में कोई उल्लेखनीय उदाहरण है तो वो है सबसे संपूर्ण बिश्नोई समाज, और मैं उसी समाज से नाता रखता हूं, मेरा रक्त उसी समाज से है। बिश्नोई समाज के लोगों ने जितनी भी रीति रिवाज जितने भी अपनाए उन सब के अंदर यही है। एक प्रसिद्ध कवि हुए थे पंजाब के, उन्होंने कुछ बात बोली थी, छोटी सी मैं आपको बोलना चाहूंगा। कुछ रुख मैनू पुत लग दे ने, कुछ रुख लग दे मावा, कुछ रुख नुआ धिया लग दे, कुछ रुख वांग भरावा। कुछ पेड़ मुझे पुत्र जैसे प्रतीत होते हैं, कुछ पेड़ों में मुझे मेरी माँ नजर आती है, कुछ पेड़ों में मुझे बहू बेटियां नजर आती है, और कुछ पेड़ों में मुझे मेरे भाई नजर आते हैं। ऐसी हमारी स्नेह प्रेम की गाथाएं थी। और उसी स्नेह प्रेम की गाथा को ध्यान में रखते हुए एक आंदोलन हुआ, खेजड़ली बलिदान, जो सबको पता है, सारे उससे परिपूर्ण हैं, परिभूत हैं, सारे जानते हैं। मैं केवल आज के समाज से केवल यही कहना चाहूंगा कि वर्तमान समय के अंदर हमारा जो ये लक्ष्य है पेड़ बचाने का, इसमें आज मैं मेरे मन की बात बता रहा हूं, मैं क्षमा चाहूंगा अगर किसी को बुरी लगे तो मैं पहले से क्षमा याचना करता हूं आप लोगों से। जितने भी अग्रणी पंक्ति के लोग हैं, हम उदाहरण स्टार्ट करते हैं, गांव के अंदर सरपंच होता है, उसके बाद में शहरों के अंदर कोई मुखिया होता है, उसके बाद में संत समाज के लोग हैं, उसके बाद में हमारे बीच में हमारे बड़े भाई साहब बिहारी लाल जी बैठे हैं, पार्टी के जो अपनी बात को पार्टी के उच्च नेताओं तक पहुंचाते हैं। मेरा सबसे एक अनुरोध है, लास्ट एक है, बुजुर्गों का अनुभव होना चाहिए, युवाओं का जोश होना चाहिए, तब जाकर हम पेड़ को कहीं ना कहीं बचा सकते हैं। सिर्फ शांतिपूर्ण या एक जगह बैठकर शायद ये मसला हल होने वाला नहीं है। धन्यवाद प्रेमियों।